हेलो एवरीवन, आज हम IGNOU के MA Hindi के admission detail, course detail discuss करना चाहते हैं जनवरी 2023 सेशन के लिए और अपकमिंग सेशंस के लिए ये वीडियो यूज़फुल रहेगी जब तक के लिए कोई चेंज, जब तक कोई चेंजेस इस कोर्स के अंदर नहीं आ जाते। तो मास्टर्स ऑफ आर्ट हिंदी की अगर मैं बात करूं, IGNOU के अंदर ये कोर्स एनुअल मोड का है। Annual mode in the sense exams आपके एनुअल मोड में होते हैं। अगर फर्स्ट ईयर की बात करूं तो टोटल आपके चार सब्जेक्ट्स रहते हैं जो आपके आपके सामने हैं। आधुनिक हिंदी काव्य और उपन्यास वगैरह होते हैं, नाटक एवं अन्य और हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास। उसके बाद सेकंड ईयर के अंदर आपके पास तीन सब्जेक्ट कंपलसरी होते हैं सभी के पास और कोई मॉड्यूल आपको चूज़ करना पड़ता है। टोटल आपके पास एक, दो, तीन, चार, चार मॉड्यूल की चॉइसेस हैं जिनमें से कोई एक मॉड्यूल आपको लेना पड़ता है सेकंड ईयर में। तो ये सब्जेक्ट्स की थोड़ी डिटेल मैंने आपके साथ डिस्कस करी है। एमए इन हिंदी की अगर मैं बात करूं Eligibility Criteria की, तो किसी भी मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूट से आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए, जस्ट ग्रेजुएशन। कोई मार्क्स की रिक्वायरमेंट नहीं है कि इतने मार्क्स लेकर आओ उतने मार्क्स लेकर आओ, ठीक है। तो ये तो बात हुई आपके सब्जेक्ट्स की और आपकी Eligibility Criteria की। इसके बाद बात आती है दोस्तों आपकी फ़ीस की। फ़ीस आपकी फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ है पूरे दो साल की। It means एक साल की फ़ीस सात हज़ार रुपये है, यानी कि एडमिशन के टाइम पर आपके सात हज़ार रुपये जाएंगे, प्लस रजिस्ट्रेशन फ़ीस तीन सौ रुपये, तो टोटल सात हज़ार तीन सौ रुपये आपके एडमिशन के टाइम पर जाएंगे। इसमें कुछ डिस्काउंट मिलता है, एक प्रोविज़न है, वो अभी मैं थोड़ी देर में डिस्कस करूंगा। एलिजिबिलिटी मैं आपको बता चुका हूँ, मीडियम डिस्कस करने का कोई फ़ायदा नहीं है, हिंदी कोर्स है, ऑब्वियसली हिंदी मीडियम रहेगा। एग्जामिनेशन मोड आपका होता है एनुअल, ये एनुअल मोड, जैसे आपके साल में एक ही बार एग्ज़ाम होंगे। दो साल का आपका कोर्स है तो आपको फर्स्ट ईयर के और सेकंड ईयर के एग्ज़ाम सिर्फ दो बार एग्ज़ाम देने पड़ेंगे। अब जैसे यहाँ पर आपका एडमिशन है जनवरी सेशन का, तो आपके एग्ज़ाम होंगे दिसंबर सेशन में, दिसंबर 2023 में, या जुलाई सेशन का है तो आपके एग्ज़ाम होंगे नेक्स्ट जून में, जून 2024 में, या जुलाई 2022 का है तो जून 2023 में आपके एग्ज़ाम होंगे। तो कुल मिलाकर एग्जामिनेशन मोड आपका एनुअल रहता है MA Hindi course में। इसके बाद एग्ज़ाम फॉर्म और एग्ज़ाम सेंटर, जिस भी सेशन में आपका एग्ज़ाम है उस सेशन से लगभग एक से डेढ़ महीने पहले, जैसे अगर आपका एग्ज़ाम दिसंबर में होगा तो अक्टूबर मिड के बाद, या आपका एग्ज़ाम जून में होगा तो अप्रैल मिड के बाद आपके एग्ज़ाम फॉर्म रिलीज़ होते हैं, जिसमें आपको दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट के हिसाब से एग्ज़ाम फ़ीस देनी होती है और अपने एग्ज़ाम सेंटर आपको चूज़ करना होता है। IGNOU में जो एग्ज़ाम सेंटर होता है वो आप कोई भी चूज़ कर सकते हो अपनी नियर बाय एरिया के अकॉर्डिंग, ठीक है। अभी मैं इस एग्ज़ाम सेंटर पर थोड़ी सी और बात करूंगा। स्टडी मटेरियल, अभी स्टडी मटेरियल क्या होता है, देखो IGNOU का जब आप फॉर्म भरते हो तो आपके पास दो ऑप्शन रहते हैं। पहला ऑप्शन ये है कि भाई आप अपना स्टडी मटेरियल डिजिटल फॉर्म में लेना चाहते हो और उससे आपको पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा फ़ीस में। जैसे आपकी फ़ीस सात हज़ार रुपये है तो एक हज़ार पचास रुपये आपके कम हो जाएंगे, ठीक है। अगर आप डिजिटल फॉर्म में स्टडी मटेरियल लेना चाहते हो उस केस में आपको कोई भी स्टडी मटेरियल की हार्ड कॉपी नहीं दी जाएगी। और दूसरा ये है कि आप हार्ड कॉपी चूज़ करिए स्टडी मटेरियल की, उसमें आपको कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगा। स्टडी मटेरियल आपके एडमिशन के कम से कम दो महीने के बाद बाई पोस्ट घर पे भेजा जाता है, और अगर किसी रीज़न से घर पर नहीं आ पाता तो या तो आप अपने नज़दीकी पोस्ट ऑफिस से कांटेक्ट करना पड़ता है या आपको रीजनल सेंटर जाना पड़ता है। बात आती है रीजनल सेंटर की ही। अभी मैं देख लिए, मैं यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर की भी बात करूँगा इस पॉइंट के अंदर। IGNOU का फॉर्म भरते टाइम आपको एक रीजनल सेंटर चूज़ करना पड़ता है और उसके अंदर अंदर जो भी स्टडी सेंटर्स आते हैं वो आपको चूज़ करने पड़ते हैं। स्टडी सेंटर में आपके Assignment वगैरह सबमिट होते हैं और क्लासेस वगैरह लगती हैं। क्लासेस की इन्फॉर्मेशन आपको by SMS, by WhatsApp group add होने की वजह से दी जाती है। रीजनल सेंटर में अगर आपका कोई एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क पड़ गया, वो काम सारा रीजनल सेंटर में होता है। कोई रिजल्ट में कोई दिक्कत आ गई, वो रिजॉल्व नहीं हो पा रही है ऑनलाइन, कुछ भी एक्स वाई जेड क्वेरी हो सकती है, जैसे अभी मैंने स्टडी मटेरियल की ही बात करी, तो वो काम आपको रीजनल सेंटर से होगा। एग्ज़ाम सेंटर की मैं बात कर रहा था, आपका जो स्टडी सेंटर आप चूज़ किया है आपने फॉर्म भरते टाइम, अगर आप चाहो तो एग्ज़ाम फॉर्म जब निकलते हैं जिसमें आपको एग्ज़ाम सेंटर भी चूज़ करना पड़ता है, तो सेम अपना स्टडी सेंटर भी आप एग्ज़ाम सेंटर चूज़ कर सकते हो, या फिर कोई और, अगर मान लो आपने एडमिशन दिल्ली में लिया है, आप उस टाइम पर बिहार में हो या यूपी में हो, तो उस बिहार या यूपी के साइड जो एग्ज़ाम सेंटर्स पड़ते हैं वो भी आप एग्ज़ाम फॉर्म फिल कराते टाइम चूज़ कर सकते हो। इसके बाद बारी आती है री रजिस्ट्रेशन की। देखिए, IGNOU के अंदर री रजिस्ट्रेशन का मतलब होता है सेकेंड ईयर में एडमिशन लेना, और ये री रजिस्ट्रेशन आपको कब करना पड़ता है ये बहुत ही ध्यान से समझ लीजिए। आपके फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम जब भी होते हैं, जैसे अगर आपका जनवरी का एडमिशन है तो दिसंबर में होंगे, जुलाई का एडमिशन है तो जून में होंगे, तो आपके एग्ज़ाम शुरू होने से पहले ही आपकी री रजिस्ट्रेशन नेक्स्ट ईयर के लिए शुरू हो जाते हैं। अब जिस भी टाइम आप री रजिस्ट्रेशन कर रहे हो उसके एक साल के बाद ही आपको एग्ज़ाम देने पड़ेंगे उस पर्टिकुलर ईयर के, यानी कि सेकंड ईयर के, ऑब्वियस सी बात है। तो दिसंबर में अगर आपके एग्ज़ाम है तो मान लीजिए नवंबर में ही आपका री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाता है, जो आपको करना पड़ता है। फिर उसको करने के बाद नेक्स्ट ईयर के यानी कि सेकंड ईयर के एग्ज़ाम आप दिसंबर 2024 में दे पाओगे। सिमिलरली अगर आपका एग्ज़ाम जून 2024 में है, फर्स्ट ईयर का आपका एडमिशन जुलाई 2023 का है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि जून 2024 से कुछ दिन पहले या कुछ वीक्स पहले आपका री रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाता है और फिर आप सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम जून 2025 में दे पाओगे। That's it. री रजिस्ट्रेशन कर लिया और फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम दे दिए, एग्ज़ाम में फेल हो गए, खुदा ना करे, उससे री रजिस्ट्रेशन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, सिंपल सी बात है। इसके बाद Assignment और कोर्स स्ट्रक्चर की बात आती है। तो कोर्स स्ट्रक्चर यानी कि आपका सिलेबस क्या है वो मैंने आपको अभी कोर्स का स्ट्रक्चर शुरू में बताया। अब बात आती है सिलेबस की। तो सिलेबस के लिए आपको कुछ नहीं करना, सिंपल सा गूगल पे टाइप कर देना है IGNOU MA Hindi. जिससे मैं गूगल ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं लिखूँगा IGNOU MA Hindi.
मैंने लिख दिया IGNOU MA Hindi. यहाँ पर आप देखिए पहला ही जो लिंक आया है स्कूल ऑफ ह्यूमैनिटीज़, इसको हम ओपन करेंगे और यहीं पर आपको प्रोग्राम गाइड करके एक लिंक मिलेगा। यहाँ पे फ़ीस वगैरह मत देखिएगा, ये पुराना हो चुका है सब कुछ, सिर्फ प्रोग्राम गाइड यहाँ पर देखिएगा जो अवेलेबल है, ठीक है। ये प्रोग्राम गाइड जो आपको दिख रही है यहाँ पे, ये डिटेल सिलेबस भी दिख रहा है, इसी को डाउनलोड कर लो। इसी डिटेल सिलेबस वाली पीडीएफ में आपको आपके कोर्स वाइज कोर्स का डिटेल सिलेबस मिलेगा कि किस कोर्स में कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं आपको, ठीक है। और लास्टली बात आती है Assignment की, तो उसके लिए IGNOU की मेन वेबसाइट पर चलिए। मेन वेबसाइट पर जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करोगे तो बीच में डाउनलोड का ऑप्शन रहता है, यहाँ पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फोर्थ ऑप्शन Assignment का है। उसके बाद सबसे ऊपर मास्टर डिग्री प्रोग्राम है, यहाँ पर एम ए इन हिंदी आपको सर्च करना है या देखना है, कोड लिखा हो सकता है या जो भी चीज़ें हैं, यहीं पर आपको एम ए इन हिंदी का Assignment मिलेगा। जैसे ये आप देख सकते हो एम एच डी, ये एम एच डी जो है ना, यही, यही है आपका Assignment. इस पर क्लिक करोगे, ये देखिए सेशन। अब देखिए इसमें एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जैसे मैंने एक एम एच डी वन का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लिया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये चीज़ पढ़िए आप, Assignment का क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड कर रहे हो ना, अब जिस भी सेशन में आप, जिस भी सेशन में आपने इनरोल किया है उस सेशन का यहाँ पे लिखा रहता है। जैसे ये जो क्वेश्चन पेपर है ये उनके लिए है जिन्होंने जुलाई 2022 में इनरोल किया हो या फिर जनवरी 2023 में इनरोल किया हो। जनरली जुलाई और जनवरी सेशन का क्वेश्चन पेपर Assignment का सेम रहता है IGNOU का। तो यही पेपर आपको बनाना है अगर आपने जनवरी 2023 में एडमिशन लिया है। वो बात अलग है, अगर आप जुलाई 2023 में एडमिशन ले रहे हो तो उस टाइम के ऊपर वेबसाइट के ऊपर जुलाई 2023 का भी क्वेश्चन पेपर आ चुका होगा। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो ना, ये सेशन जुलाई 2022 दिखा रहा है, तो एक और सेशन यहाँ पर ऐड हो चुका होगा उस टाइम पर जब आप एडमिशन लोगे जुलाई 2023 या उसके बाद के सेशन के लिए, ठीक है। तो Assignment की गाइडेंस की वीडियो भी हमारे चैनल पर अवेलेबल है, उस वीडियो को देख सकते हो आप, इंस्ट्रक्शन देख सकते हो, उसके बाद आप अपना Assignment बनाना शुरू कर सकते हो। तो यही कोर्स डिटेल थी दोस्तों IGNOU MA Hindi course की। फ़िलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you.